Hi everyone, you are watching serial siyapaa, जहां पे हम देते हैं आपको आप ही के फेवरेट शोज की इंटरेस्टिंग अपडेट। aaj raat के टीवी serial yeh hainchahtein की कहानी की शुरुआत की एपिसोड में दिखाया जाएगा कि रुद्राक्ष sharda से कहता है, मैं नहीं मानता था कि Preesha इन पाँच सालों में मर चुकी है, लेकिन जब से ruhi के बारे में Preesha ने बताया है कि वो yuvraj और उसकी बेटी है, मुझे ऐसा लग रहा है कि हमेशा से वो मेरी बेटी थी, लेकिन अब मेरे सामने Preesha का सारा सच आ गया है। मैं अब ये कभी भी नहीं भूल पाऊंगा और ना ही मैं इसके लिए Preesha को माफ़ करूंगा। अब से मेरे लिए वो मर चुकी है। sharda सोचती है कि ज़रूर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, इसीलिए वो Preesha से मिलने का डिसाइड करती है। दूसरी तरफ दिखाया जाएगा कि बंटी Preesha से कहता है, तुमने झूठ क्यों बोला रुद्राक्ष से कि ruhi तुम्हारी नहीं बल्कि yuvraj की बेटी है? तभी Preesha कहती है, क्योंकि मैं एक क्रिमिनल की तरह नहीं जी सकती। वो उसे याद करवाती है उसका प्रॉमिस, और यहाँ पर वो कहता है बंटी Preesha से, अच्छा एक बात बताओ Preesha, तुम कब तक ऐसे अकेले रहोगी? Preesha कहती है कि मैं चाहूँ जब तक रहूँगी, लेकिन मैं रुद्राक्ष की ज़िंदगी ख़राब नहीं कर सकती और ना ही मैं और रुद्राक्ष अब साथ रह सकते हैं, इसीलिए तुम भूल जाओ कि तुम मुझसे मिले भी थे। अगले दिन का सीक्वेंस दिखाया जाएगा। Vaijanti यहाँ पर बंटी से कहती है कि sharda अपने रूम में नहीं है। रुद्राक्ष कहता है कि मुझे पता है वो कहाँ होंगी। मीनवाइल sharda Preesha से मिलने के लिए पहुंच जाती है उसके घर और उसे मिलते ही हक करती है। वो उससे कहती है कि Preesha तुम कैसे जिंदा हो, हम लोगों से दूर, हम लोगों से मिले बिना, और तुम्हारा दिल कभी किया नहीं हमसे मिलने का। Preesha कहती है कि नहीं, ये सब आप क्या बोल रही हैं। यहाँ पर ruhi के बारे में बातचीत करते हुए sharda कहती है, मेरा ये दिल मानने को तैयार नहीं है कि ruhi तुम्हारी और yuvraj की बेटी है, और मैं तुमसे सच जानना चाहती हूँ Preesha, प्लीज़ सच बोलो। Preesha यहाँ पर कहती है कि मैं भी इंसान हूँ, मुझसे भी गलतियाँ हो सकती हैं, आप लोग समझ क्यों नहीं रही हैं, हर कोई मुझसे बस सवाल ही पूछे जा रहा है। उस वक्त मेरे सामने मौत थी, मेरे सामने फांसी का फंदा था, ऐसे में yuvraj ने मेरी मदद करी और हो गई मुझसे उस मदद के चक्कर में मिस्टेक, और मिस्टेक के बाद मुझे मेरी ruhi मिली, लेकिन अब मेरे लिए ruhi ही सब कुछ है, इसीलिए मैं उसके साथ यहाँ रह रही हूँ इस गांव में, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि रुद्राक्ष कभी ruhi को देखे या मिले, इसलिए मैं ruhi के साथ यहाँ रह रही हूँ। आगे से आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी लाइफ में आप या फिर कोई और भी यहाँ इंटरफेयर ना करे। और यहाँ से Preesha चली जाती है। sharda माफ़ी मांगती है उससे और कहती है कि I am sorry बेटा, मैं तुम्हारी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर नहीं करना चाहती थी, मैं तो बस ये देख करके खुश हूँ कि तुम ज़िंदा हो और खुश हो, मैं बस तुम्हारी खुशी चाहती हूँ और कुछ नहीं। और वहाँ से चली जाती है। Preesha अपने आप से कहती है, मेरे पास कोई और चॉइस भी नहीं है, आप लोगों को इतना हर्ट करके मुझसे नफरत करवाने के लिए मुझे माफ़ कर दीजिए माँ, और मैं इस तरीके से आपसे बात करने पर मजबूर हूँ। तभी रुद्राक्ष आता है वहाँ और sharda से कहता है आप यहाँ क्यों आई? sharda कहती है मैं बस Preesha से एक बार मिलना चाहती थी, लेकिन Preesha बहुत बदल गई है बेटा, उसे अब हमारी या फिर किसी और की कोई परवाह नहीं है। वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। Preesha उन दोनों को देखती है जाता और सोचती है कि एक बार मैंने रुद्राक्ष को फिर से खो दिया, लेकिन शायद यही सबके लिए अच्छा है। ruhi यहाँ पर सांची से कहती है कि मुझे रुद्राक्ष की बहुत याद आ रही है, लेकिन अब वो मुझसे कभी मिल नहीं पाएंगे। तभी वो इन्फॉर्म करती है कि तुम रुद्राक्ष से उसके घर जाकर मिल लो। तभी सांची से कहती है ruhi कि नहीं, हम लोग साथ नहीं रह सकते, मुझे नहीं पता ऐसा क्यों है, लेकिन ये ही सच है। सांची यहाँ रुद्राक्ष की कार दिखाती है और उससे कहती है चल ruhi मैं स्कूल जाती हूँ तो rudra से मिल ले। sharda यहाँ पर खांसने लगती है, तभी Preesha दौड़ कर जाती है और उसके लिए पानी लेकर आती है। जैसे ही वो पानी पिला रही होती है रुद्राक्ष आता है और ग्लास उसका हटा देता है और ज़मीन पर पानी गिरा देता है और कहता है ये फेक कंसर्न दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, sharda मेरी माँ है। यहाँ पर Preesha कहती है वो मेरी भी माँ है। rudra कहता है कि नहीं, तुम हमारे लिए पाँच साल पहले ही मर चुकी थी और हमारा तुम्हारे साथ अब कोई भी रिलेशन नहीं है। वो कहता है कि अब सब कुछ ख़त्म हो चुका है हमारे बीच और तुम हमारे लिए मर चुकी हो आज से। ruhi ये सब कुछ सुनती है और सोचती है कि ये लोग लड़ क्यों रहे हैं। रुद्राक्ष या sharda को कार में बिठाता है और ले जाता है। Preesha उन्हें जाता देख बहुत रोती है। यहाँ पर रुद्राक्ष sharda को खुराना मेंशन में ड्रॉप कर देता है और बंटी को अपने साथ ले जाता है। Vaijanti पूछती है sharda से कि क्या सब कुछ ठीक है, मैं जानती हूँ कि आप Preesha से मिलने गई थी। sharda कहती है कि हाँ, Preesha और रुद्राक्ष अब कभी भी एक नहीं हो पाएंगे। Preesha अब हमारे लिए कोई मायने नहीं रखती और ना ही वो हमारे लिए अब जिंदा है। Vaijanti ये सुनकर बहुत खुश हो जाती है। यही हो जाएगा aaj raat के एपिसोड का एंड, जिसके बाद कल क्या होगा आपको बताएंगे नेक्स्ट रिपोर्ट में। ऐसे ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।